नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर आलोक और आप देख रहे हैं लीगल EXPRESS। दोस्तों, आज के इस वीडियो सेगमेंट में हम लोग बात करने वाले हैं एक legal Notice के बारे में कि जब भी हमारा Cheque dishonor हो जाए, मान लीजिए कि मैं पेई हूं और मुझे किसी ड्रॉयर ने एक चेक दिया और Cheque dishonor हो गया, तो डिसऑनर होने के केस में जब मुझे ये पता चलता है और बैंक मुझको ये इन्फॉर्मेशन देता है कि आपने जो चेक लगाया था वो डिसऑनर हो गया due to insufficiency of fund, अब इस केस में मैं अपने केस की शुरुआत किस तरह से करूंगा, तो मैं ड्रॉयर को एक legal Notice भेजूंगा। तो वो legal Notice कौन भेज सकता है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, और legal Notice का फॉर्मेट कैसा होना चाहिए, क्या-क्या चीज़ें उसमें लिखी होनी चाहिए, ये सारी बातें हम लोग इस वीडियो के अंतर्गत करेंगे। तो पूरी बातों को समझने के लिए, ताकि आपका केस किसी भी तरह से कमज़ोर ना हो, पूरे वीडियो को देखिएगा, अंत तक देखिएगा। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, legal Notice कैसे बनती है, क्या legal Notice का फॉर्मेट होना चाहिए और legal Notice एक एडवोकेट किस तरह से किसी ड्रॉयर को भेजेगा अपने क्लाइंट के रिक्वेस्ट पर। क्लाइंट जाता है और कहता है मैं पेई हूँ और मेरा Cheque dishonor हो गया है, जो चेक मुझे इस, इस पर्टिकुलर ड्रॉयर ने दिया था, और मैं एक केस फाइल करना चाहता हूँ, एक केस सूट करना चाहता हूँ। तो केस सूट होने से पूर्व क्या-क्या प्रावधान है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट प्रावधान है कि एक legal Notice पहले ड्रॉयर को भेजा जाए। तो वो legal Notice का फॉर्मेट के लिए हम लोग आपके आ, स्क्रीन पर चलते हैं और मैं स्क्रीन के थ्रू आपको एक एक पॉइंट समझाऊंगा। आइए देखते हैं। दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर एक legal Notice खुली हुई है, जिसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो legal Notice है वो किसी अधिवक्ता के द्वारा भेजा जाएगा। तो जब भी आपका Cheque dishonor हो जाता है तो आप Cheque dishonor होने के केस में सबसे पहला काम ये करिए कि आप कोर्ट जाइए और वहाँ पर किसी अधिवक्ता से भेंट करिए, या आपका कोई अपना अधिवक्ता हो तो उससे बात करिए। उस अधिवक्ता को अपनी सारी बातें बताइए कि कितने का चेक था, कैसे चेक की क्या लाइबिलिटी थी, ऋण लिया था, उधार दिया था, जो भी उसकी प्रोसीजर्स है वो अपने अधिवक्ता को आप बताइए। अधिवक्ता अपने लेटर हेड पर एक legal Notice तैयार करेगा। तो लेटर हेड होना चाहिए अधिवक्ता का। जैसे कि यहाँ पे मैं अपना एक लेटर हेड है वो आपको शो कर रहा हूँ। जैसे डॉक्टर आलोक कुमार सिंह ऊपर लिखा हुआ है, एडवोकेट नीचे देख रहे हैं आप, एक सिंबल लगा हुआ है, उसके बगल में मोबाइल नंबर लिखा हुआ है अधिवक्ता का, उसका एड्रेस लिखा हुआ है कि मतलब उसका चैम्बर कहाँ पे है। तो चैम्बर अगर कचहरी के अंदर है, मतलब कोर्ट में के अंदर है, परिसर के अंदर है, तो वो भी एड्रेस हो सकता है, या अगर अधिवक्ता का अपना पर्सनल चैम्बर है तो उस चैम्बर का भी वो दे सकता है। तो ये जो है रजिस्टर्ड पोस्ट या स्पीड पोस्ट से एक legal Notice भेजी जाएगी। तो पहली बात तो ये समझ में आ गया कि जो legal Notice भेजी जाएगी वो किसी अधिवक्ता के जो है लेटर हेड पर ही भेजी जाएगी। दूसरी चीज़, ठीक नीचे आप देखोगे तो आपको वहाँ पे डेट मेंशन्ड है, तो आप डेट मेंशन करो, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप किस डेट को Notice भेज रहे हो। उसके बाद टू लिखा हुआ है, वहाँ पर आप उस ड्रॉयर का एड्रेस लिखिए जिसको भेजना है, ठीक है। तो ये भी चीज़ें इस फॉर्मेट के अंदर होंगी। खैर लिफाफे के बाहर भी आपको एड्रेस लिखना है, फॉर्म लिखना है, लेकिन अंदर भी आप टू लिखिए। और उसके बाद महोदय, ठीक है। पहला पॉइंट यहाँ देखिए, मेरे मुवक्किल श्री, जो भी मुवक्किल है, मुवक्किल का मतलब है वो कोई भी क्लाइंट जो आपके पास आया है, जो जि, जिसका चेक अनादरण हो गया है, Cheque dishonor हो गया है, उसका नाम, उसके पिता का नाम, उसका निवास का स्थान बताएंगे कि कहाँ पे वो निवास करता था, उसका जो भी मकान नंबर है, के निर्देश के तहत और उनकी ओर से इसके द्वारा आपको निम्नलिखित कानूनी Notice भेजा जा रहा है। तो आप मतलब एक अधिवक्ता क्या करेगा कि बताएगा कि मैं अपने मुवक्किल की तरफ से, मुवक्किल का नाम ये है, पता ये है, पुत्र इस ये है, इनकी तरफ से आपको एक कानूनी Notice भेज रहा हूं, एक legal Notice भेज रहा हूं जो निम्नलिखित है, ठीक है। तो निम्नलिखित मतलब नीचे क्या-क्या पॉइंट हैं वो दिए होंगे। आइए पहले पॉइंट पर चलते हैं दोस्तों। पहला पॉइंट है यह कि आप प्राप्तकर्ता, मतलब जिसको लेटर मिल रहा है, प्राप्तकर्ता का नाम यहां पे लिख सकते हैं जो ब्लैंक स्पेस दिया हुआ है। मेरे मुवक्किल, मुवक्किल का नाम लिख सकते हैं जो क्लाइंट जो कि पेई है, जिसका, जिसका चेक अनादरण हो गया है, जिसका Cheque dishonor हो गया है, के मित्र हैं, मतलब दोनों में कोई ना कोई तो संबंध रहा होगा, तो जो भी संबंध है वो भी स्पेसिफिक करेंगे पहले पॉइंट में कि मित्र हैं और दोनों को एक दूसरे से संपर्क है, तो यानी कि दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में हैं और एक दूसरे को जानते हैं। दूसरा पॉइंट ये लिखा हुआ है यह कि Notice के प्राप्तकर्ता, ठीक, उसका नाम फिर से लिख दीजिए, ने दिनांक इतने को मेरे मुवक्किल से, फिर से आप नाम लिख सकते हो, नहीं भी लिख सकते हो, अगर आपने ऊपर स्पेसिफिक कर दिया है तो लिखने की जरूरत नहीं है, अपने व्यक्तिगत जरूरत के लिए ऋण हेतु संपर्क किया था। अब वो किसी भी चीज के लिए संपर्क कर सकते हैं, दोनों के बीच कोई भी कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है जिसके तहत एक चेक दिया गया था। तो अभी उसके बारे में हम लोग स्पेसिफिक करेंगे कि क्या लाइबिलिटी थी जिसके कारण ये चेक दिया गया था। तो सबसे पहले कि आप एक दूसरे को जानते हो, पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट ये है कि आपने इस चीज़ के लिए, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है कि ऋण के लिए संपर्क किया था, अपने व्यक्तिगत ज़रूरत के लिए संपर्क किया था, और रुपए एक लाख बीस हजार, तो जो भी अमाउंट है वो यहाँ पे आप भर लीजिए। मैंने एक उदाहरण के रूप में एक लाख बीस हजार रुपया रखा है। मांग किया था जिस पर मेरे मुवक्किल ने एक हफ्ते बाद दिनांक, जिस दिनांक को आपने वो पैसा दिया वो दिनांक लिखना है, दिनांक को रुपए एक लाख बीस हजार कैश छह महीने की अवधि के लिए दिया था। तो जिस भी अवधि के लिए आप दे रहे हैं वो अवधि होनी चाहिए, ठीक है। तो आपने चूंकि उधार दिया था जिसके एवज में उन्होंने बाद में आपको चेक दिया, तो पहली पॉइंट तो ये हो गया कि आप दोनों एक दूसरे के संपर्क में हैं, आप जानते हैं। दूसरा पॉइंट ये कि किस दिन आप आए मेरे पास, आपने ऋण की मांग की, मैंने ऋण के लिए आपको ठीक है बोल दिया, एक डेट दे दिया और उस डेट पे मैंने आपको इतना पैसा दे दिया। तीसरा पॉइंट ये कहता है यह कि छह महीने की अवधि समाप्त होने के बाद, मतलब जो अवधि है वो समाप्त हो गई, उपरांत मेरे मुवक्किल ने Notice के प्राप्तकर्ता को से ऋण की मुद्रा के लिए संपर्क किया कि मेरी मुद्रा आप लौटाइए, छह महीने की अवधि समाप्त हो गई है, जो मुद्रा आपने ली थी वो आप मुझे वापस कीजिए। तो Notice के प्राप्तकर्ता ने मेरे मुवक्किल को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, तो जिस भी बैंक का चेक आपको मिला उसका विवरण आपको देना है कि State Bank of India, Varanasi या जो भी है उसका पूरा एड्रेस होना चाहिए कि जैसे State Bank of India, Institute of Medical Science, Banaras Hindu University, तो ये पूरी डिटेल उसकी होनी चाहिए। का एक अकाउंट पे चेक जिसका नंबर, अब चेक का नंबर यहाँ पे डालना है, दिनांकित लिखना है और जिस पर रुपया एक लाख बीस हजार रुपया लिखा था और उस पर आपके हस्ताक्षर करके आपने जो है मुझे दिया था। तो तीसरा पॉइंट तो ये हो गया। आइए चौथे पॉइंट पे आगे बढ़ते हैं। दोस्तों चौथा पॉइंट ये कह रहा है यह कि मेरे मुवक्किल ने जब यह उपरोक्त चेक दिनांक इतने को अपने पंजाब नेशनल बैंक में, मतलब आपको अपना बैंक लिखना है जो पेई का बैंक है जिसके, जिसमें उसने चेक को भुनाने के लिए दिया, डाल दिया या कि मेरा चेक मुझे जो अमाउंट है वो मिल जाए, तो यह कि मेरे मुवक्किल ने जब उपरोक्त चेक को दिनांक इतने को पंजाब नेशनल बैंक के व्यक्तिगत अकाउंट जिसका नंबर, तो उस व्यक्तिगत अकाउंट का नंबर दे दें, मैं भुगतान हेतु लगाया, तब बैंक ने रिटर्निंग मेमो के साथ दिनांक इतने को, जो भी दिनांक हो, उपरोक्त चेक का अनादरण कर दिया। तो जो डिसऑनर का डेट है वो डिसऑनर की डेट मेंशन होनी चाहिए, वो बहुत जरूरी है। Notice के प्राप्तकर्ता ने अकाउंट में अपर्याप्त राशि होने का कारण दे दिया। तो मतलब बैंक ने डिसऑनर क्यों कर दिया, क्योंकि जहां से पैसे कटने थे, मतलब जो होल्डर था, जो आपका ड्रॉयर था, उसके अकाउंट में पैसे पर्याप्त नहीं थे, अपर्याप्त होने के कारण ये Cheque dishonor कर दिया, ऐसा बैंक ने मुझे इंफॉर्मेशन दिया। अब कारण कुछ भी हो सकते हैं, साइन मैच नहीं कर रहा है, अकाउंट क्लोज हो सकता है, तो वो आपको यहाँ पे कारण लिखना है। तो मैंने एक कारण बताया कि भाई अपर्याप्त राशि होने के कारण ये Cheque dishonor कर दिया गया, तो ये भी चौथा पॉइंट में आपको लिखना होगा।
दोस्तों, पांचवा पॉइंट कि यह कि Notice के प्राप्तकर्ता द्वारा दिया गया चेक जिसके लिए Notice के प्राप्तकर्ता उत्तरदायी हैं का अनादरण आपके खाते में पर्याप्त राशि न होने के कारण कर दिया गया है, जो विधि के पराक्रम में लिखित अधिनियम 1881 के Section 138 के तहत अपराध है, जिसमें दो वर्ष की सजा और दोगुने भुगतान की जुर्माना की राशि दी, जो राशि दिए जाने का प्रावधान है। दूसरी बात यह भी लिखा गया है, आपको धोखाधड़ी और आपराधिक ट्रस्ट शाखा के अपराध के लिए आईपीसी की धारा 406 और 420 के तहत सात साल तक की सजा और जुर्माने का भी प्रावधान है। तो आप इंफॉर्मेशन ये भी बता रहे हैं कि देखिए आपका जो Cheque dishonor हो गया है उसके लिए विधि में क्या सोल्यूशन है। विधि में सोल्यूशन ये है कि आपको दुगनी राशि देनी पड़ सकती है, दो वर्ष की सजा काटनी पड़ सकती है Negotiable Instrument Act के तहत, और आईपीसी के तहत आपको सात साल तक की कैद और जुर्माना दोनों हो सकता है। ये भी बात आप लिख के बताएंगे उसको। नीचे पांचवा पॉइंट खत्म हुआ और इसके बाद अब बातें कही गई, मैं इस कानूनी Notice के माध्यम से आपसे उपरोक्त रुपए एक लाख बीस हजार के चेक का भुगतान करने के लिए कहता हूं। इस कानूनी Notice की प्राप्ति के पंद्रह दिनों के भीतर ऐसा न करने पर मेरा मुवक्किल आपके जोखिम पर, आपके लागत पर और आपकी जिम्मेदारी पर आपराधिक शिकायत और वसूली का मुकदमा दायर करने के लिए बाध्य हो जाएगा। तो आपको बताना है कि एक पंद्रह दिन का डेट देना है, मतलब जैसे ही आपको ये प्राप्त हो जाएगा, तो चूंकि आप रजिस्टर्ड पोस्ट से भेज रहे हो तो जिस दिन उसको प्राप्त हो जाएगा उसकी जो है सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगी, और उस दिन उसको प्राप्त हो गया उस दिन से पंद्रह दिन लिया जाएगा। उस दिन जिस दिन आपको ये प्राप्त हो रहा है उसके बाद मैं पंद्रह दिन का समय और दे रहा हूं, आप मुझे वो धनराशि वापस कर दीजिए। अगर आप नहीं करते हैं तो आप पर मुकदमा दायर किया जाएगा, वो आपके रिस्क पर है, जो मुकदमे का खर्च है वो भी आपको देना पड़ेगा। और नीचे एक पॉइंट और लिख दीजिए, मतलब वो अधिवक्ता ये भी लिखेंगे, मैंने इस कानूनी Notice को जारी करने के लिए, इस legal Notice को जारी करने के लिए अपने मुवक्किल से इक्यावन सौ रुपये का शुल्क लिया है, जिसका भुगतान आप मेरे मुवक्किल को करने के लिए उत्तरदायी हैं। ग्राहक हो गया है, मुवक्किल होगा, मुवक्किल को करने के लिए उत्तरदायी हैं। और नीचे लिख दीजिए प्रतिलिपि रखी गई, एडवोकेट का नाम और उसका सिग्नेचर करके आप लिफाफे में बंद करके उनका एड्रेस लिख के उनको भेज दीजिए। जो आपको स्लिप इंडियन पोस्ट की मिलेगी उससे आप ट्रैक कर लीजिए कि कब वो पहुंच रहा है, कब उनको प्राप्त हो रहा है। तो जैसे ही उनको प्राप्त हो जाए उस दिन से पंद्रह दिन का समय है उनके पास। अगर पंद्रह दिन तक जो है आपको धनराशि वापस नहीं करते हैं तब आप केस सूट कर सकते हो। तो केस सूट करने के लिए legal Notice का जाना, उसका रिसीव होना बहुत ही जरूरी है।
तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको मैंने जो बताया कि legal Notice आप कैसे लिखें कि आपके केस में मजबूती रहे, तो वो सारी बातें यहाँ पे लिखी गई थी। मुझे उम्मीद है आपको ये Lecture अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।